युवाओं से बात करो, पहला सवाल मैं पूछता हूं, पढ़ाई क्या की? कोई एमबीए करता है, कोई इंजीनियरिंग करता है, कोई एमबीबीएस पढ़ता है, और फिर पूछो अच्छा रोजगार मिला या रोजगार मिलने जा रहा है? सबके सब कहते हैं नहीं, रोजगार नहीं मिल सकता। तेलंगाना में, हिंदुस्तान में रोजगार नहीं मिल सकता। इंजीनियर से बात करो, कहते हैं, उनसे पूछो भैया करते क्या हो? तुमने इंजीनियरिंग डिग्री की, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की, सिविल इंजीनियरिंग की, करते क्या हो? हम तो डिलीवरी का काम करते हैं, पिज्जा डिलीवरी का काम करते हैं, स्विगी का काम करते हैं, मगर इंजीनियरिंग नहीं कर पाते। जो हमने सपना देखा था वो सपना हमारा पूरा नहीं हो सकता है। प्रधानमंत्री कहते थे कि हर साल मैं दो करोड़ युवाओं को रोजगार दूंगा। हर भाषण में बोलते थे, आजकल नहीं बोलते। ना आपके चीफ मिनिस्टर, ना हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री रोजगार की बात करते हैं। युवाओं को यह नहीं बताते कि हमने रोजगार का जो सिस्टम था उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी। भाई और बहनों, देश को रोजगार देता कौन है? देश को रोजगार छोटा व्यापारी, किसान, जो स्मॉल और मीडियम बिजनेस चलाते हैं, वो रोजगार देते हैं। नरेंद्र मोदी जी ने नोटबंदी करके, गलत जीएसटी लागू करके और कोविड के समय जो इनकी मदद नहीं की, इन तीन चीजों के कारण जो स्मॉल और मीडियम बिजनेसेस हैं, छोटे व्यापारी हैं, दुकानदार हैं, इन सब की रीढ़ की हड्डी बिजनेस खत्म हो गया है। ये रोजगार नहीं दे पाते हैं।
सरकार चुने हुए लोगों के लिए काम करती है। दिल्ली में नरेंद्र मोदी जी के दो तीन मित्र हैं, नाम आप जानते हो क्या? ये पूरा हिंदुस्तान जानता है, पूरा हिंदुस्तान जानता है कि इनके जो मित्र हैं, मैं तो हैरान हो गया। आज सुबह मैंने रेवंत जी से पूछा, ये अभी तक Hyderabad का एयरपोर्ट है, ये उनके हवाले कैसे नहीं हुआ? अब देखना, देख लेना, थोड़ी देर बाद ये उसको उठा के ले जाएंगे। हिंदुस्तान के पोर्ट्स, सड़कें, एयरपोर्ट, टेलीकॉम्स, एलआईसी, ये पूरा का पूरा जो देश का, देश की पूंजी है, ये सब की सब नरेंद्र मोदी अपने दो तीन मित्रों को पकड़ा रहे हैं। और इधर इनका एक तरफ धरनी पोर्टल है, रात को देखते हैं भैया कहां किसकी जमीन गई, कितनी जमीन मिली मुझे, कहां कहां से केसीआर जी ने जमीन हड़पी, रात को वो देखते हैं। सुबह उठते हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर के जो प्रोजेक्ट्स हैं, सिंचाई के जो प्रोजेक्ट्स हैं, उनमें से पैसा हड़पने का काम करते हैं। और आप, आप लोग एक तरफ बेरोजगारी, दूसरी तरफ महंगाई। अच्छा भैया, नरेंद्र मोदी जी कहते थे सिलेंडर बहुत महंगा हो गया है, चार सौ रुपए का हो गया है, याद है आपको? चार सौ रुपए का हो गया। अच्छा भाइयों, भाइयों बहनों, सिलेंडर कितने का है आजकल? अब प्रधानमंत्री जी इसके बारे में क्यों नहीं बोलते? उस टाइम कहते थे पेट्रोल का दाम पैंसठ रुपए हो गया है, आज कितना हो गया पेट्रोल का दाम? एक शब्द नहीं बोलते। तो आप लोग, हिंदुस्तान के गरीब लोग, मिडिल क्लास के लोग, एक तरफ बेरोजगारी, दूसरी तरफ महंगाई, इन दोनों के बीच में आप पिस जाते हो, दब जाते हो।
और पूरा का पूरा फायदा दो तीन उद्योगपतियों को मिलता है। वो जो भी सपना देखना चाहते हैं देख सकते हैं। उनको एयरपोर्ट चाहिए, पोर्ट चाहिए, जमीन चाहिए, एक सेकंड में उनको मिल सकती है। मगर अगर एक छोटा व्यापारी अपना बिजनेस चलाना चाहे, अगर एक दुकानदार लोन लेना चाहे, नहीं मिल सकता, सवाल नहीं उठता। ये लोग लाखों करोड़ रुपए का लोन ले सकते हैं। किसान लेता है, लोन लेता है, पचास हजार रुपए का, लाख रुपए का लोन लेता है, वापस नहीं दे पाता है, एकदम उसको कहते हैं डिफॉल्टर हो, जेल के अंदर कर देते हैं, डंडे मारते हैं, लाठी मारते हैं, जेल के अंदर कर देते हैं। मगर अगर अरबपति लोन लेता है, वापस नहीं दे पाता, तो उसको डिफॉल्टर नहीं कहते, उसको कहते हैं ये तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट है। तो दो हिंदुस्तान बन रहे हैं, एक चुने हुए अरबपतियों का, जो भी करना चाहते हैं कर सकते हैं, इनके लिए कोई कानून नहीं है, जो भी सपना ये देखना चाहते हैं देख लेते हैं, पूरा कर देते हैं। और दूसरा हिंदुस्तान गरीबों का, किसानों का, मजदूरों का, मिडिल क्लास का, छोटे व्यापारियों का, स्मॉल और मीडियम बिजनेस चलाने वालों का, उसमें आपको कोई सपना नहीं दिख सकता। और अगर आपने सपना देखा, पूरा होने का सवाल ही नहीं। यह है हिंदुस्तान। इसीलिए हमने Bharat Jodo Yatra शुरू की, महंगाई के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ, और ये जो हिंसा फैला रहे हैं, नफरत फैला रहे हैं, इसके खिलाफ। आप देखिए, आज सुबह हम Hyderabad में आए, सात घंटे चले, लाखों लोग आए। आपने अपना पूरा प्यार, पूरी शक्ति यात्रा को दे दी। आमतौर से क्या होता है, व्यक्ति सुबह उठता है, थकान नहीं होती, छह सात घंटे बाद चलने के बाद थकान लगती है। आप किसी भी यात्री से पूछ लीजिए, मुझसे मत पूछिए, आप किसी भी यात्री से पूछ लीजिए और वो आपको बताएगा शाम को जो हम कदम लेते हैं उसमें सुबह वाले कदम से कम थकान होती है। अजीब सी बात है, किसी भी यात्री को थकान नहीं हो रही है। तेरह चौदह सौ किलोमीटर चलनी है, किसी को थकान नहीं हो रही। सुबह छह बजे उठते हैं, सात आठ घंटे चलते हैं, अगले दिन उठते हैं, फिर चलते हैं। इसका कारण है भाई और बहनों, हम अपनी शक्ति का प्रयोग नहीं कर रहे हैं, हम आपकी शक्ति का प्रयोग कर रहे हैं। आप हमारे को अपनी शक्ति दे रहे हो, आप हमारा हमारे को अपना प्यार दे रहे हो, अपना भरोसा दे रहे हो। इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं। और Hyderabad जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का सेंटर है, जिसने पूरे देश देश का नाम रोशन किया है पूरी दुनिया में, Hyderabad को मैं दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं और याद दिलाना चाहता हूं आपको कि अगर आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के सेंटर रहना चाहते हो, अगर आप आगे बढ़ना चाहते हो, तो हिंसा के साथ, नफरत के साथ आप आगे नहीं बढ़ सकते हो। सवाल नहीं उठता। प्यार और भाईचारे के साथ ये प्रदेश और ये Hyderabad आगे बढ़ेगा। ये आपका इतिहास है, ये आपकी हिस्ट्री है, ये आपका कल्चर है, ये आपका डीएनए है। इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करता हूं। बहुत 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 धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।